अभी हम लोग बात करने वाले एक और इंटरेस्टिंग टैग के बारे में जो कि है Span Tag. ये Span Tag जो होता है it is very similar to the div tag. तो ये जो Span Tag है इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं हमारे विजुअल स्टूडियो कोड पर और समझ लेते हैं कि ये Span Tag कैसा होता है। तो मैं आ चुका हूं अपने विजुअल स्टूडियो कोड पर और मैंने यहाँ पर span dot H T M L नाम की एक फाइल बना करके रखी है अपने उसी फोल्डर में जहां पर मैं अपनी बाकी की फाइल्स सेव कर रहा हूँ, राइट। आप लोग भी बना लो एक। तो हम लोग क्या करते हैं, फटाफट से ढांचा ऐड कर देते हैं अपना, जो एमेट के जरिए हमें मिलता है बड़ी आसानी से, बिल्कुल एक कैरेक्टर प्रेस करने के बाद में, राइट। यहां पर मैं लिख दूंगा अंडरस्टैंडिंग Span Tag, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग Span Tag. अब मैंने आपको इतना तो बता दिया चलो कि Span Tag जो है वो हमारे बिल्कुल div tag की तरह होता है, बट कुछ डिफरेंसेस भी है जिनके बारे में हम लोग अभी बात करने वाले हैं। तो Span Tag जो है वो लिटरली div tag के जैसा नहीं होता, जो मैं अभी आप लोगों को बताने वाला हूं। तो चीज ऐसी है कि हम लोग अभी समझने वाले हैं Span Tag के बारे में। तो यहां पर लिख देते हैं span, राइट, span. तो जैसे ही मैंने span लिखा, एमेट ने आकर के बोल दिया ये लो Span Tag. एंटर दबाने के बाद में span और स्लैश span दोनों आ गए, राइट। तो ये भी मतलब आप लोग ऐसा समझ सकते हो कि span और स्लैश span के बीच में आने वाला है आपका कंटेंट जो कि span के अंदर आएगा, राइट। सिंपल सी बात है। अब आप लोग span को ऐसा समझ सकते हो कि span एक ऐसा container है जो आपके डेटा को कंटेन करेगा, राइट। आप लोग span के साथ में भी क्लास आईडी एट्रीब्यूट्स का इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे आप लोग क्लासेस और आईडी एट्रीब्यूट्स का इस्तेमाल बहुत सारे टैग्स के साथ में कर सकते हो। बाकी ऐसा नहीं है कि इनका इस्तेमाल जो है वो बस div या span तक ही सीमित है। आप लोग पैराग्राफ के साथ में भी या हेडिंग के साथ में भी कर सकते हो, ठीक है, क्लास आईडी एट्रीब्यूट। उसके बारे में मैं अब भी ज्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि हम लोग क्लास और आईडी को अलग से देखने वाले हैं, राइट। तो उनके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। तो बात ऐसी है कि मैंने आपको बताया कि जो div है वो भी कंटेन कंटेंट करता है, span भी कंटेन कंटेंट करता है, कंटेंट कंटेन करता है। मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ। तो चीज ऐसी है, मतलब इन शॉर्ट हम लोग अगर समझ ले तो दोनों जो है वो span भी और div भी आपके कंटेंट को कंटेन करते हैं, राइट। सिंपल सी बात है। अब span के साथ में भी आप लोग क्लास आईडी एट्रीब्यूट का इस्तेमाल कर सकते हो और div के साथ में भी कर सकते हो। तो क्या ऐसी चीज है जो दोनों को अलग करती है? तो जो चीज दोनों को अलग करती है वो है कि div tag जो है ना वो है आपका block element और span एक inline element है, राइट। तो मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि block element क्या होता है। अब समझ लो कि inline element क्या होता है, राइट। इनलाइन एलिमेंट मतलब ऐसा एलिमेंट होता है जो कि उसको जितनी चाहिए जगह वो ले लेगा और उसके बाद में बाकी जगह छोड़ देगा बाकी एलिमेंट्स के लिए, राइट। जैसे ब्लॉक में हमने देखा था, ब्लॉक जो है पूरी जगह ले लेता है, राइट। डिस्पाइट कि वो कितना भी हो वो बाकी पूरी जगह ले लेगा अगर कोई बचती है तो, राइट। बट इनलाइन वैसा नहीं करेगा। इनलाइन बोलेगा भाई मेरे को इतनी जगह लगती है, बाकी आप देख लो, ऐड कर दो कुछ भी, राइट। देखेंगे हम लोग उसका डेमोन्स्ट्रेशन। यहां पर मैं लिख देता हूं this is a span, right. मैंने यहाँ पर ये लिखा दिस इज अ span. अब मैं क्या करता हूँ, एक तरफ ब्राउजर खोलता हूँ, दूसरी तरफ वीएस कोड। तो यहाँ पर आप लोग जैसा देख सकते हो, एक तरफ वीएस कोड खुला है, दूसरी तरफ हमारा ब्राउजर खुला है, राइट। तो हम लोग अभी मतलब ये जो लिख चुके हैं ना दिस इज द span, इसको हम लोग अभी रिफ्रेश कर देते हैं ताकि हम लोग ये देख पाए। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैं थोड़ा सा जूम भी कर दिया हूँ, दिस इज अ span आप लोग देख सकते हो, राइट। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर दूसरा span बना लेता हूँ, यहाँ पर लिख दूंगा दिस इज अनदर span, ठीक है, ये दूसरा span है हमारा। तो यहाँ पर अगर आप लोग रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर आ गया ये, राइट। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे ये एक अलग चीज है और ये एक अलग चीज है, राइट। ये एक अलग एलिमेंट है, ये एक अलग एलिमेंट है, दोनों span है और दोनों एक के बाजू में एक है। अगर यही div होता तो ये एक के नीचे एक आ जाते। क्यों? क्योंकि div एक block element है और span एक इनलाइन एलिमेंट है, राइट। और एक प्रकार होता है इनलाइन ब्लॉक, जिसके बारे में हम लोग अभी बात नहीं करने वाले, ठीक है। आ, तो हम लोग block element देख चुके हैं, div होता है block element, और भी काफी सारे block एलिमेंट्स है। मैं आप लोगों को block element के बारे में आगे बताने वाला हूं, वैसे ही इनलाइन एलिमेंट के भी बारे में आगे आपको बताने वाला हूं, no doubt about that, right. तो मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये जो span tag है ये समझ चुका होगा। तो अब एक और छोटी सी चीज हम लोग समझ लेते हैं before we move forward, right. तो वो चीज ऐसी है कि हम लोग ले लेते हैं एक पैराग्राफ टैग, और इस पैराग्राफ टैग के अंदर मैं लिखने वाला हूं, आ, मैं लिखने वाला हूं learning, oops, learning HTML is fun. अब मान लो मैं HTML पे ना, ये HTML पे पर्टिकुलर कुछ स्टाइलिंग करना चाहता हूँ, ठीक है, स्टाइलिंग जो कि सीएसएस से आता है। तो मैं क्या करूंगा, इस HTML को उठाऊंगा, इसके span के अंदर डाल दूंगा HTML को, राइट। सिंपल सी बात है। तो ये भी आप लोग कर सकते हो, मतलब आप लोग कुछ किसी टैग के अंदर भी कोई टैग लिख सकते हो, राइट। यूं मान लो इसके अंदर मैं मतलब कोई भी टैग लिख सकता हूं, यहाँ पे लिख सकता हूं बोल्ड, ये भी आ जाएगा, राइट। देखो देखो learning HTML bold is fun. अब ये ये सेंटेंस कोई सेंस नहीं करता, करेगा भी नहीं, मैंने सेंस करने के लिए लिखा भी नहीं है उसको, ठीक है। ये बोल्ड हटा देता हूँ यहाँ से। और एक बात ऑब्जर्व करो, यहाँ पे देखो मैंने स्पेसेस दे रखी है। अब मैं चार पांच और स्पेसेस दे देता हूँ यहाँ पे, देखो फिर भी यहाँ पर अगर मैं आकर के इसको रिफ्रेश करूंगा कुछ नहीं हो रहा है। आप लोग बोलोगे कि अरे यार ये स्पेस क्यों नहीं आ रही है, क्यों नहीं आ रही है, क्यों नहीं आ रही है, तो नहीं आएंगी, राइट। वो स्पेस सिंपली नहीं आने वाली। वो स्पेस लाने के लिए आप लोगों को यूज करना पड़ेगा एंटिटीज का, राइट। एंटिटीज के बारे में भी हम लोग अभी बात नहीं करने वाले, आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हो उसको, हम लोग अभी बात नहीं करेंगे एंटिटीज के बारे में, ठीक है, क्योंकि अलग चीज चल रही है, हम लोग span tag समझ रहे हैं तो span tag में ही रहते हैं ना। आगे बढ़ेंगे तो आगे और किसी टैग के बारे में समझेंगे तो उसके बारे में बात करेंगे, राइट। सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर एक चीज हो जाती है, मैंने आपको बस थोड़ा सा क्यूरियस कर दिया, अब आप लोग ढूंढ सकते हो कि यहाँ पे ये स्पेसेस तो मैंने दे रखी है, तो ये स्पेस आ क्यों नहीं रही है। अब आप बोलोगे ठीक है यहाँ पर कोई टैग नहीं है तो इसलिए आ नहीं रही है, तो ठीक है भैया टैग के अंदर दे देते हैं यहाँ पर बी टैग के अंदर, और ये बी टैग खत्म होने के पहले दे दी मैंने स्पेस। अब देखो भैया अभी भी रिफ्रेश कर रहा हूँ, बी टैग के पहले तो मुझे कोई स्पेस नहीं दिख रही, राइट। यहाँ पे ये बोल्ड के पहले राइट। सीधी बात है, आसान सी बात है। तो ये आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हो कि कैसे मैं अपने वेब पेज में स्पेसेस को ऐड कर सकता हूं या कर सकती हूं, राइट। सिंपल सी बात है। तो इसी के साथ में हम लोग आगे बढ़ते हैं। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि ये Span Tag क्या होता है। समरी अगर मैं दे दूं आप लोगों को तो Span Tag यहाँ पर आप लोग हवर करके भी देख सकते हो। यहाँ पे देखो span tag doesn't mean anything on its own, बिल्कुल div की तरह, राइट। Div में भी ऐसा ही था, span में भी ऐसा ही है। मैंने आपको बताया उनमें कुछ सिमिलरिटीज है विथ अ डिफरेंस की div जो है वो ब्लॉक है, span जो है वो है अपना इनलाइन, राइट। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये चीजें समझ में आ गई होंगी span के बारे में, हम लोगों ने जो div के साथ में उसको कंपेयर किया उसके भी बारे में। तो आप लोगों को अगर कोई भी डिफिकल्टी है ना तो आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख सकते हो। एंड रिकमेंड करता हूं मैं कि सारी चीजों को खुद ट्राई करो आप लोग, ठीक है। कीबोर्ड पे जरा उंगली आप पटक के देखो, ये कोड जो है टाइप करके देखो, आप लोगों को बड़ी आसानी जाएगी समझने में चीजों को जब आप लोग अपनी उंगलियों के नीचे से उन चीजों को निकाल लोगे, राइट। अब आंखों के नीचे से तो नहीं बोल सकते, लिखोगे नहीं आप, राइट। ये तो आप लोग टाइप करने वाले हो तो उंगलियों के नीचे से निकाल लो। तो चलिए आप लोग ये ट्राई करके देखिए, हम बढ़ते आगे।